को गास क्याम के मैंि की टी का स्चलिट है आइंड है कि टिक एक टी से पर स्टेट्मेंट होता है इसाइज होता है जो की तरह बना होता ती मतलब इस तरीके का टी ये टी से पी स्टेट्मेंट होता है इसमें दो साइड होते हैं एक साइड हमारा लेट साइड होता है और दूसरा साइड हमारा राइड साइड होता है जो लेट साइड होता है इसमें हम सारे विजनेस की कैपिटल और लाइबिल्टी इसको लिखते और जो right side होता है, उसमें हम सारे business के assets को लिखते हैं, fixed assets कितने हैं, current assets कितने हैं, उन सब चीओं को लिखते हैं बास में आरा नब और ये balance sheet इस तरीके से बनाया जाता है कि इसके left side में यानि capital और liabilities का जो balance होता है वो assets के balance के बराबर होता है आप लोग ने जब इसका जो है basic पढ़ा होगा, तो वहाँ पर एक balance sheet equation था वो balance sheet equation ये बताता था कि किसी भी balance sheet में जो assets की total value होती है वो capital और liabilities के योग के बराबर होता है यानि हम ये बोल सकते हैं कि हमारे business में जो assets है वो हमारे business के capital और liabilities के योगकफल के बराबर होता है यानि अगर हम business की capital को liabilities के साथ जोड़ दें तो हमारे business का जो assets है उसकी value निकल आई दिए का जो assets है आए वो capital और liabilities के योगफल के बराबर होता है अब देखिए ध्यान से कि यह balance sheet is a statement यह क्या है statement है डेट समराइज the assets and liabilities of business जो assets की और liabilities की summary बताता है ठीक है balance sheet हम बनाते क्यों है balance sheet को बनाने के पीछे हमारा main objective यह होता है कि हम यह पता कर सके कि हमारे business की financial position कैसी है हमारा business has healthy है unhealthy है यह हम जान सके अगर हमारे business में assets जहें जादा होंगे और liabilities कम होंगी तो हमारा business healthy business माना जाए अगर हमारे business में assets जादा है और liabilities कम हैं तो हमारा बिजनेस Sumardely माना जाएगी बसन्याठाना जिसने मान लोग कोई बीजनेस हो उसमें यह बहुत कम हो और उस business पर देज बरका कर जाओं अलग अलग बैंक पोसे अलग अलग जाओं उसके पूर बहुत सा रख कर जाओं तो क्या वो business healthy माना जाएगा नहीं तो वही चीज है तो business की financial position बताता है क्या balance sheet यानि balance sheet हमारे business की financial position के बारे बताता है the access of assets over liabilities यानि assets हमारा liabilities से जितना ज्यादा होगा it is the net worth आप दी business वह हमारे business का net worth कहलाएगा यानि net profit कहलाएगा the balance sheet providers information that help in accessing balance sheets हमें ऐसे information मिलती है जिसकी मदद से हम क्या कर सकते हैं हम अपने business की long term strength और performance को measure कर सकते हैं हम अपने business की long term investment long term strength और जो है financial performance को major कर सकते हैं और हम यह भी पता कर सकते हैं कि हमारे business की efficiency कितनी है किसमें day to day working capital management यानि हमारे daily routine के जो capital management है उसमें हमारे business की efficiency कैसी है और हमारे business का assets portfolio कैसा है यह सब कुछ हम बता करते हैं अपने balance sheet की मदद से देखिए जैसे हमारा profit and loss account बनाया जाता है न वैसे ही हमारे expense और revenue के expense के account जितने भी हैं सब close जाते हैं यानि जितने भी revenue और expense के account है सब को close करके हम सबसे पहले यह पता करते हैं कि हमारे business में profit हो रहा है या loss और उस profit and loss को हम transfer कहां कर देते हैं अपने balance sheet में यानि अगर इस तरीके साब देखें अगर इस तरीके साब ध्यान से देखें तो हमारे business की जो liabilities है हमारे business की जो liabilities है ठ right before even Psalm baka covenant थे कि आख कंसे अगर आप crazका होगा तो अगर आपने देखा होगा तो सबसे कहारा कि सबसे पहले व्रतिक क्या है सबसे पहले हमारे को सबसें आको बताया घ्रेका पो पांद र आगे दो पेर हम आगी क्या बनाते हैं रॉप यह लास अकाई और इसी ट्रायल से लास जनुआते हैं बैलेस कि यह सबसे पेड़ी एकाउंट बनाएंगे और इसके जो मारे बिजनस का ग्रॉस प्रॉफित यह डाउस कितना हो गाए उसको अब है अब इस प्राफित से कितना हो रहा है यही होता है यानि सबसे पहला प्रॉसेस क्या है सबसे पहला प्रॉसेस है कि हमारे बिजनेस में अच्छी बात यह है कि जह हम पहली में इंट्री करते हैं तो हमारा यह सब कुछ आटोमेटिक बन जाता है कि यह रही है आप लोग ना माइक्रोफोन म्यूट कर लो मनुपाल पन करने वह हुआ है कि यह वासन आगे ना यारे हमें काउंटिंग साइकल में इतना काम करना होता है सबसे पहला काम क्या होता है जणर्णल एंट्री अगर यह इंट्री हमारी सही हो गए ट्रांजेक्शन की सही एंट्री हमने कर लिया यानि हमने transaction को analyze करके golden rule की साफसे debit और credit सही से कर दिया तो हमारा समझो 90% काम हो गया बाकी का काम वारा software आटोमेटिक कर देगा हमें कुछ अलग से करने के जरूद नहीं है लाश्ट देट में देखा हम था अगर टैली में इंट्री करके अगर टैली हम जनरल इंट्री सही कर रहे थे तो हमारा ट्रेडिंग भी सही बन जा रहा था उसी के साथ साथ profit and loss account भी सही बन जा रहा था और उसी से हमारी balance sheet भी सही बन जाएगा यानि सबसे मेन हमको किस पर focus कर सबसे करना है है में भी फोकस करना जोंडर दिया जाएगा अगर आगको करना नहीं है तो आगे चलकर system पर ही काम करना चाहिए अगर रिंत्रेश है सब्सक्राइब करने की जरूरत नहीं है बस अरते आपकी इंट्री सही होने चाहिए बस एक चीज़ का आपको ध्याल देना इंट्री गलत होगा तो यह सारे यानी प्राफिटर नांस अकाउंड को मनाते हैं और यह पता कर लिया कि हमें नेट लोस अब नेट प्राफिट तो भी हमें ट्रांसफर कर देंगे और नेट लॉस हो रहा है तो भी हम transfer कर देंगे कैसे करेंगे आगे के class हम लोगों देख मैं फिर देख रहा है फिर बोला जा रहा है expenses account will not have an opening balance for the next accounting period किसी भी expense के account का opening balance नहीं होता है किसी भी expense के account का opening balance नहीं होता है देखिए आपको सुरू की classes में पढ़ाया भी गया होगा थोड़ा समर रिपीट कर दे रहे हैं ठीक है सुरू की classes में आपको बताया गया होगा कि हमारे business में five तरीके के leisure होते पाँच तरीके के leisure होते हैं पहला लेजर होता है हमारा capital का ठीक है दूसरा होता है है हमारा लाइबिल्टीज का और तीसरा होता है हमारा एसेट्स का चौथा होता है हमारा प्राफिट का और पाच्वा होता हमारा लॉस्ट इस पास तरीके के बना बताए गया होंगे आप लोगों ठीक है इसमें जो सुरू के तीन है यह हमारे पर्मानेंट नेचर के सुरू के तीन यानि कैप्टल लाइबिल्टीज और इसेट्स यह हमारे कैसे है पर्मानेंट नेचर के है यानि इनका बैलेंस कभी खतम नहीं होता है इनका बैलेंस तभी समार्थ होगा जब बिजनस को हम बाइंड अप करेंगे बिज तो वो capital हमारा समाप्त नहीं होगा, वो capital हमारा अगले साल में फिर transfer हो जाएगा, अगले साल में capital हमारा plus minus को शाओर होगा, फिर वो transfer होके next year जाएगा, यानि ये capital, liabilities और assets के जो balances हैं, ये कभी खतम नहीं होते हैं, लेकिन जो profit and loss है, यानि हम इसको बोल सकते हैं, profit ना कहके हम इसको बोल सकते हैं revenue, जो हमारे revenue के accounts होते हैं, जो हमारे revenue के हैं, और जो हमारे expenses के हैं, इनका balance हमें हर साल के अंत में close कर देना होता है, और हर साल के अंत में close करने के बाद, जो भी profit and loss निकलता है, उसको हमें transfer कर देना होता है capital में, बास नमाया, तो ये दो accounts ऐसे हैं, ये द अईसे हैं जो हमारे जो त्वर वुरसो स्टिए हैं यह हैं जो तो प्रेली टिर्टे हैं एस फिर बताइब यह अपको य बता रहा है कि देखेक सबस्क्राइब की हमारे पास Blood K시 próximo हुआThese सिभिन एस हाı है पर्मांद नेचर के होते हैं इनका बैलेंस कभी खतम नहीं होता है इनका बैलेंस हमेशा नेक्स येर में ट्रांसफर करते चले जाते हैं और जो रेक्स के जो होते हैं उनको हम करेंट येर में कैलक्लेट करके हम ये पता कर लेते हैं कि हमारे business में जाएंगा है नहीं होता है यानि इस का कोई भी ऐपनिंग बैलेंस नहीं होगा हम यह नहीं मानके चलेंगे कि पिछले साल हमें 12,000 का profit हुआ था अब उस 12,000 से इस साल हम आगे काम करना शुरू करेंगा ऐसा नहीं है हमारा पिछले साल 12,000 profit हुआ उसको उसी साल हमने capital के साथ जोड घटा दिया अब हमको उसको आगे लेकर जाने के जरूवत नहीं है बास में आए न तो हमारे पांच तरह के एकाउंट्स होते हैं capital liabilities और assets ये permanent nature के हैं इनका balance कभी समाप्त नहीं होता इनको हमें carry forward करके next year लेकर जाना होता है revenue और expense के जितने भी एकाउंट होते हैं उसी साल में close कर दिया आते हैं और उनके balances को capital में हम ले आके adjust कर देते हैं यही accounting का process है अब balance sheet में कौन fluctuating assets तीन तरह cases दिए गए है current assets circulating assets and fluctuating assets यह लगभर लगभर तीनों बराबर हैं देखें these refer to the cash are other temporary assets जो हमारे business में cash हैं और other temporary assets हैं ठीक है which can be converted into cash in a short period यानि जिसको हम बहुत ही जल्दी से बहुत ही तेजी से बहुत ही जल्दी से हम इनको cash में convert कर सकते हैं वो हमारे business के current assets कहलाते हैं example cash in hand, cash at bank, bill receable and other liquid items बास में आ रहा रहा ना यह सारे हमारे क्या है यह सारे हमारे business के current assets current assets ऐसे assets हैं जो cash के रूप में हैं या कोई temporary assets हैं जिनको हम easily cash के रूप में convert कर सकते हैं अब liquid assets क्या होते हैं उनको देखिए liquid assets are current assets which are either in farm or cash are can be converted into cash immediately without incurring a high loss याना बिना किसी बिना अधिक नुक्सान के हम उसको cash में immediately मतलब तुरंत convert कर सकते हैं वह हमारे liquid assets कर लाते हैं जैसे cash in hand cash at bank and sunday data sunday data मतलब क्या जो पैसा हमारे customer पर वकाया है बहुत जो पैसा हमारे pass में है जो पैसा हमारे bank account में यह सब हमारे क्या है liquid assets है अब है investment ज्यान से investment को समझेए इस रिफर टू दा एमाउंट इन्वेस्टेट बाइदा बिजनेस आन ए government bond आन सेयर आन डेवेंचर ठीक है इन्वेस्टमेंट में भी साट टर्म और लांग टर्म इन्वेस्टमेंट कम समय का भी हो सकता है और लंबे समय का भी हाँ के के इन्वेस्टमेंट के रूप में रखा जाता है और लांग टर्म पाइडर अलग अलग याइटमmen की रूप में दिखा से यह हैं यह मारा इंवेस्टमेंट है फिक्सेएट्ट लिंट एच्वा 212 इस एडग टा मॉत इसट अइसेट्म य equipped स्यम्रिबि लिए नहीं कि यूज करने के लिए रखा जाता है पर्मानिट यह Are थे होते हैं जैसे बिल्डिंग है हमारे बिजनेस की होते हैं यह हमारे परमानिट नेचर पर बंद करलो विटा मायक अब यह सब्सक्यों केइब और इसेट्स वेस्टियोट अधिश कमी इसेट्स लॉस्ट थू यूज़ा एकजास्टेट्ट एस्पडम्पलर मेंस सब्सक्राâteषं उसके बात लेकिन इनका बिजनेस की ग्रोथ में बहुत महत्पूर योगदान होता है जैसे कॉपी राइट हो गया पेटेंट हो गया गुडविल हो गया बस गया किसी बिजनेस की ग्रोथ में इनका बहुत महत्पूर योगदान होता है इनको हम ना तो देख सकते हैं और ना ही इनको हम छू सकते हैं गुडविल के बारे मता दें जैसे माल लो आप मुबाइल फोन लेने जाते हैं कोई ठीक है आपको दस जान में कोई अधर ब्रां अच्छा है उसमें इंटरणल मेमोरी अच्छा है लेकिन वह कोई फेमस ब्रांड नहीं और वहीं आपको किसी फेमस ब्रांड वानों वीवो वाले फोन अक्षी है और इसको बहतर मांते नाया तो गुडविल की वज़र से हम खिसको का rhiveness करें हैं हम वीबो वाले फोन को प्रिफर कर रहे हैं अधर किसी अधर फोन को छोड़ कर तो इससे क्या है इससे हमारी वीबो की सेल होती है यानि यह बिजनेस के प्रोग्रेस में एक महत्पूर है तो गुडविल का मतलब होता है अच्छी ख्याती अच्छा नाम वासमया तो जिस ब्र मार्केट में एक अच्छी इमेज अच्छी ख्याती अच्छा उसका जो है एक स्टेंडर्ड क्या है क्या है का मतलब यह होता है कि अपने बिजनेस के जो नेम है उसको में सिक्योर करा लिया है अब उस उस नाम से कोई दूसरा पर्सन उस बिजनेस को उफन नहीं कर सकता उस पेटेंड अधिकतर होता है किसी प्रोडेक्ट के केस में किसी प्रोडेक्ट के केस में उस प्रोडेक्ट के डुप्ली केसी ना हो इसकी लिए उस प्रोडेक्ट को जो हम रेइस्टर करा लेते हैं जिससे उस प्रोडेक्ट का कोई दुबारा सेकेंड कॉपी ना बना सकते हैं तो यह जातर इस्तिमाल किया हैं जैसे आर्थ एंड ड्रामेट्री कीस, महलो कोई खिल में कोई किसी मूवी में कोई गाना बनाया गया, अफो गाने कुछ कर दिया, पेटिंड करा लिए हैं. अब उसे गाने का डुपलिकेड गाना कोई दूसरा वह जाला नहीं नाम को बचाने के लिए उस नाम से कोई दूसरा बिजनेस नहीं शुरू कर चलता है इस तरह आपको दे रखा है यह है फिक्टेशिया से से आर दी डेबिट बैलेंस यह डेबिट बैलेंस में होते हैं एक्सपेंस एंड लॉसेज केरी फारवर्ड फ्राम वन अकांटिंग पिरिएट तू एन अदर दीज और फिक्टेशियस एंड नौट रिप्रेजेंटेट बाई एनी टैंजेबल एंड कंक्रेट प्रापर्टि एक्जांपल आर हैवी एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंस यह balance sheet का एक format दे रख्ए है इस फार्मेट को अगर आप ध्यान से देखेंगे इसके भी दो साईड आपको नज़र आएंगे पहला साइड आपका लेट साइड है जिसमें आपके एसेट होंगे और दूसरा साइड आपका राइट साइड है जिसमें आपके बिजनेस का एसेट होगा लेट साइड में हमारे बिजनेस का लाइबिल्टीज है और राइट साइड में हमारे बिजनेस का एसेट देखे यह balance sheet का format जहां से देखिए सबसे पहला point है liability का liability में और दूसरे side हमारा assets का यानि यह सुरू के जो तीन column बनाए गए हैं यह हमारे liability के हैं और इधर के जो column बनाए गए हैं वो क्या है assets के liability में सबसे पहली चीज़ है capital यानि हमारे business की start में business में capital कितना था वह amount हम यहां पर mention कर देंगे उसके बाद हमारे business के मालिक का निजी जो खर्च होगा ड्राइंग उसको हम इसमें से less कर देंगे घटा देंगे फिर उसके बाद अगर हमारे business में profit हो रहा है तो profit को इस business में लाके जोड़ देंगे और अगर हमारे business में loss हो रहा है तो यहां क्या कर देंगे घटा देगे लिखा न less net loss हमारे business में जो भी net loss होगा उसको हम यहां से घटा देंगे और profit closing capital होगा और यहींट हमारा नेक्स्ट यूर के लिए क्लाएगा opening capital यहींट हमारा अगले साल के लिए ओपनिंग क्यालाएगा अब बिजनिस की अगली ओडिंग Long Term Liabilities जैसे अगर मैं बैंक में को लांग टर्म लोन ले रख तो हम उसको लाकर यहाँ पर mention कर देंगे नूड कर देंगे, लॉंग टर्म डिपॉजिट है तो उसको भी यहां पर मेंजेद करेंगे जरह से एक अनट देखें ुपियस को हरी देखें, हमारे बिजनेस पर कोई लॉंग टर्म लोन है, तो हम उसको यहां मेंजेद करेंगे, long term deposit है तो उसको यहाँ पे mention करेंगे current liability हमारे business का अगर कुछ भी है जैसे हमारा सबसे पहला है income receiving advance हमने अपने customer से कुछ पैसा advance ले रखा है तो उसको हम यहाँ पे mention करेंगे liabilities for expenses कुछ ऐसे expenses है जिनका payment हमने नहीं किया है वो liabilities हमारे उपर बनी होई है उसको amount हम यहाँ पे लिख देंगे sundry creator याँ supplier का कितना पैसा हमारे उपर बकाया है वो amount हम यहाँ पे लिख देंगे bill payable जो पैसा हमें pay करना है उसका amount हम यहाँ पे mention कर देंगे bank overdraft, bank में कोई ODA account call रखा है उसका जो balance होगा उसको लाके हम यहाँ पे mention कर देंगे start term loan हमारे business में कोई छोटा मोटा loan है तो उसका amount हम यहाँ पे mention कर देंगे चलिए अगला है हमारे business में जो goodwill होगी उस goodwill का balance हम यहाँ पे mention कर देंगे patents, copyright के जो balance होगे उसको हम यहाँ पे mention कर देंगे land और building के जो balance होगे उसको हम यहाँ पे mention कर देंगे plant और machinery का balance हम यहाँ पे mention कर देंगे motor वहकिल हमारे business में कुछ भी है जैसे मालो हमने goods की delivery करने के लिए कोई pick up ओगरा ले रखा है यह हमारे पास कोई भी ऐसी वहकिल है उसका balance हम यहाँ पे mention कर देंगे furniture and pictures हमारे business में जो भी होगा उसका balance हम यहाँ पे mention कर देंगे हमारे business में जो loss tools है उनको हम यहाँ पे mention कर देंगे उसके बाद है long term investment long term investment में क्या क्या चीज़े हैं जैसे मारे business का current receipts है वह हम यहाँ पे लेंगे हमारे business में कहीं short term investment का रखा है वो उसका amount भी हम यहाँ पे mention कर देंगे outstanding income ऐसी income जो generate तो हो गई है लेकिन अभी तक receive नहीं हुई है उसे हम यहाँ पे mention कर देंगे prepared expense हमारे business का कोई prepared expense है उसको में यहाँ पे mention कर देंगे closing stock last financial year का बचा हुआ stock उसको में यहाँ पे mention कर देंगे bill receable ऐसा bill जो generate तो हो गया लेकिन अभी थकम को receive नहीं हुआ है receive होने वाला है उसका balance में यहाँ पे mention कर देंगे cash in bank हमारे bank में जो पैसा उसका balance हमिया पे mention कर देंगे और cash in hand इनका balance हमिया पे mention कर देंगे दोनों साइट को जोड़ेंगे ति यह दोनों साइट होता ही होता चला जाएगा इसके लिए कुछ आपको करने के जरूरत नहीं जैसे देखें नीचे question दे रखाए आपके कि यह यह question दे रखा है इस question में सबसे पहले आपको यह पहचानना है कि आपके business में क्या क्या लाइबिल्टी से capital हमारे business की क्या है लाइबिल्टी है तमने लेकर लिख लिया ढौईंग भिक्या है लाइबिल्टी है इंटेस यज्ञ Knew लाइबिल्टी है नेट लॉज क्या यह त porque हे उसको भी यह वह पिंजिट्स क्वार्ड्या है यहाँ विज्नस की फॉइबिल्टिक है विजनस का सिए इसे थी विए 대해서 ये पिन ना कि आपके विजनस में कौन से उन्टी से हैं ओर आपके विजनस में कौन कौन से जो आरें कि मनुपल आया है क्या की घर से पड़ावाइटिक हैं तो आपको मेन अगर आपको इस तरह से ट्रायल बैलंस दिया जाएगा तो आपको इसको ट्रायल बैलंस में यह पता करना होगा और बिजनेस की क्या-क्या लाइबिल्टीज उसके बाद नेक्स आपको यह देखना होगा कि हमें इसे बनाना कैसे तो हम इसका फार्मा बना लेंगे इस तरह के इसका हम फार्माइड बना लेंगे और फार्माइड बना के जो भी चीजे हैं सब को मैं एड़ेस्ट कर देंगे जैसे दिफो कैपिटल हमा ने जोड़ दिया तो सब एक लाग बीजार में से जब छेजार घटाएंगे चौदा जार दो सुरुपए घटाएंगे और बातर सुपर जोड़ देंगे तो यह बचेगा एक लाग साथ जार उसको यहां पर लाके लिग दिया लांग टर्म डिपोजिट फंद्रह जार तो सब्सक्राइब करेंगे यह सारा का सारा आपका लाइबिल्टी साइट दोनों बराबर होगा और इसका सही बैलेंस आपको मिल जाएगा चलिए इसके बाद एक कोशन दे रखका इसको हम लोग साल्व करते हैं खुद से यह आप समझ में आएगा आप देखो यह कोशन दिया गया है इससे बैलन सीट हम बनाएंगे अब आपको क्लियर हो जाएगा बैलन सीट बनता कैसे देखिए चलिए पहले पुराना लिखा वह सब चीज हमने हटा दिया यहां पर कुछ नहीं है समझो कितना चीज आपको दिया गया है ठीक है यह ट्राइल बैलेंस आपको बनाके तो चलिए यह capital है capital होने our ability लेक्राइंब क्लिया में नहीं यहां पिल्डिया यह लेंड क्या है एसे मासिंट्री इसे पैटेंट है हमारे बिजनस के लिए एसेट्स है यह संदी क्रेटर का बैलेंस से बिजनस की लाइबिल्टीज है डेटर मतलब कस्टमर का बैलेंस से बिजनस के लिए क्या है एसेट्स है उसके बाद कैस इन हैं क्या है बिजनस के लिए एसेट्स है कैस एक बैंड यह क्या बिजनस के लिए एसेट्स है लांग टर् बिजनेस के लिए प्रकार की लाइबिल्टी यह ट्राइल हमको दिया था अब इससे हमको बैलन सीट बनाना है तो सबसे बेटर क्या है आप इंडोज के साथ और यहां पर एक एक सब्सक्राइब करें कर लें की यह प्रकी आपका लएबिल्ट स्ब्सक्राइब में लिखा जाएगा क्या हमने हम क 채 et कैक फार्मैट देखो कि यह नेट है कि दर दुखा गया है कि अब टी लिखा गयाना तो वही चीज़ हमने में तर्में सब्सक्राइब कि शितरा लिखेड इसमेख्मीद कि देखिए इसमें जो नेट प्राफिट दिया गया है कि तो वहीus कुश्चन में है क्या क्या फिल्टर कर दिया है कि हमारे बिजनस में क्या-क्या सेट्स है और हमारे बिजनस की क्या-क्या लाइबिल्टी अब हम पुलेंगे अपना excel seat और इस excel seat में हमें इसका format बनाना है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे यहाँ पर हम लिखेंगे liabilities यह हो गया liabilities फिर यहाँ पर हम लिखेंगे amount और यह भी हमारा हो जाएगा amount यह हो जाएगा हमारा acids फिर यह हो जाएगा हमारा amount और यहाँ पर भी हो जाएगा हमारा amount ठीक है फालम थोड़ा सा हम यहां से बढ़ा कर देंगे यह हो गया हमारा एक प्रकार का heading ठीक है अब में कुछ area select करके इसको हमने बाउडर लगा दिया चलिए अब में कोश्चन की हिसाब से हम लोग तयार करते कोश्चन की हिसाब से बिल्कुल कि कोश्चन में सबसे पहला चीज़ दे रखा capital कितना है साथ हजार तो कैप्टल को हमने यहां कर लिया कॉपी और लाइबिल्टी साइड में लिख दिया कैपिटल और माउंट डाल दिया साथ हजार ठीक है और कि थोड़ा सा बड़ा कर दें दिखाई दें नेक्स्ट हमारे बिजनेस का ड्राइंग है कितना तीन अजार रुपैर तो ड्राइंग को कैप्टल के साथ घटाया जाता है इसलिए हम यहां पे लिखेंगे लेस और ड्राइंग कि यहां वैलू डालेंगगे कितना थीन अजार आप देखेंगे द्राइंग हो क्या कि तो हम यहां पर कर देंगे अएड अएड लिखने के बाद हम यहां पर कर देंगे नेट प्राफिट ठीक है और यह हो जाएगा हमारा 12,000 हो जाएगा न उसके बाद लैंड और बिल्डिंग एसेट साइड में जाएगा न कितना हो जाएगा 25,000 हमने इसको कर लिया कॉपी यहां हम पहले एक हेडिंग देते देंगे यह होगी हमारा फिक्स एसेट और फिक्ससेट में हमारा लैंड और बील्डिंग कितना एमाउंट हो जाएगा 25,000 तो हम यहां भड़तेंगे 25,000 हमें बस फिल्टर करके लिखना है प्लांट एन मसीनरी कितना 18,000 तो यह भी हमारा एसेट साइड में चला जाएगा हमने यहां प्लांट एन मसीनरी लिखा और उसका बैलेंस डाल दिया 18,000 चलिए नेक्स्ट है हमारा पेटेंट यह भी एसेट साइड में जाएगा इसका बैलन्स है 5000 रुपर हम एसेट साइड में आ गए और इसका बैलन्स है 5000 पिर उसके बाद है गुडविल इसका बैलन्स है हमारा 10,000 इसको भी हम लिख लेंगे एसेट साइड में और इसका बैलन्स हो गया लए नेक्स डिंगी यह क्या है लाइबिल्टी है है कौन से लाइबिल्टी ट्रेशन लाइबिल्टी तब एक हेडिंग हम आपर डाल देंगे अर उसका बैलन्स हम transition लाइबिल्टी है करेंट लाइबिल्टी यह हो गया हमारी करेंट लाइबिल्टिस को हमने कर दिया कंट्रोल भी से बोल्ड इसको भी बोल्ड कर देते हैं अच्छा संडी क्रेटर का बैलेंस कितना दे रखा है 16,000 तो 16,000 बैलेंस हम यहां पर लिखने में ठीक उसके बाद नेक्स्ट है हमारा संडी डेटर्स यह किदर जाएगा ACETS side में SUNY DATORS हमारा Current ACETS होता है इसलिए हम यहाँ पे जाएंगे और इसको PIST कर देंगे और यहाँ HEADING डाल देंगे Current ACETS का Current ACETS तो हम इसको हमने कर दिया Control B से BOLT कितना BALANSE SUNY DATORS का 30,000 है न तो हम यहाँ BALANSE भर देंगे 30,000 चलिए उसके बाद है कैस इन हैंड शप्पन सो रुपए तो हमने यहां ली दिया कैस इन हैंड एमाउंट वर दिया शप्पन सो उसके बाद नेक्ष दिदे रखा कैस एड बैंक बैंक में बैलेंस कितना है दस हजार चार सो और यहां और पर देंगे तस हजार चार स उसके बाद है लॉंग टर्म प्रिक्ष उसको कर लेंगे कौपी और हो जाएगा हमारा 60,000 अब आगा हमारी लाइबिल्टी साइड में लॉटेशना लॉन कितना है चालिस हजार तो यह बैलेंस हम यहां पर इसके बाद एक पूंच हजार रुपर हम इसको यहां पर मैंसर्ण करके यहां पर देंगे पांच हजार हिरे बैंक ओवरड्राफ्ट यह लाइबिल्टी पांच जार का इसको हम करेंगे कॉपी करने के बाद हम यहां पर कर देंगे प्रेस्ट और बैलन्स बढ़ देंगे पांच हजार लिए क्लोजिंग स्टॉक एसेड से पंदरह हजार पांच तो हम साइड में यहां बैलन्स हो जाएगा पंदरह हजार पांच ठीक है नेक्स्ट उसके बाद देखिए आउट स्टेंडिंग रेंट कितना है पंदरह सव रुपए इसको करेंगे कॉपी करने के बाद हम यहां पर कर दे होंगे पेस्ट लाइबिल्टेज किना दिरखा है पंदरह सव रुपए उसके बाद इन्वेस्टमेंट यह प्रकार का एसेट से हैं और यह हो जाए हमारा पीस जार रुपए था कि भी सजार है उसके बाद बिल पेबल यह हो जाएगा तेरह जाब यह हो गया तेरह जाए इसको डेक्स्टाप पर भी यह के नाम सेपकर लिए बैलेंसीट के नाम से अब देखिए ध्यान से हमारे बिजनेस का अंग साथ कैपिटल कितना साथ हजार हमारा ड्राइंग हो गया तीन अजार तो साथ जार में इससे तीन अजार घटा देंगे प्लस हमें प्राफिट मिला कितना बारा जार के इसको लेकर जोड़ देंगे तो जोड़ना है तो प्लस कर देंगे कितना 12,000 इंटर कर देंगे यह बैलन्स यहां पर आ जाएगा 79,000 के इसको थोड़ा सा कंट्रोल बीस से बोल्ड कर देंगे यह हमारे कैपिल का बैलन्स हो रहे हैं इन सब को जोड़ कर कर दिया इंटर पैंक इन दोनों एमांट को हमें यहां पर जोड़ना है तो हम यहां पर कर देंगे एक्वल टू प्लस के पिशाट्र अब पांसा इंटर कर देंगे तो हो गया एक लाख चुवालिस जार पांसा इसे बोल्ड कर